अगर आपकी आयु बढ़ गई है और आप pregnancy की सोच रहे हैं, जो कि आजकल काफ़ी कॉमन है, मतलब आजकल के समय में ये काफ़ी ज़्यादा देखा गया है, क्योंकि औरतें भी अब घर से बाहर निकल रही हैं, उनका भी अपना करियर है, या पुरुषों में भी देखा गया है कि उनकी उम्र ज़्यादा हो जाती है। इस दौरान अगर औरत की उम्र 35 से ऊपर है तो चांसेस होते हैं कि आपको प्रेग्नेंट होने में, मींस pregnancy लाने में भी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि आपके जो अंडाणु होते हैं वो कम हो जाएंगे या आपके शुक्राणु कम हो जाएंगे। अगर ये दोनों सही भी हैं तो कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपकी जो बच्चेदानी है उसमें उम्र के रिलेटेड चेंजेस, बदलाव आने लगते हैं, जैसे कि रसौलियाँ हो जाती हैं, फाइब्रॉइड यूट्रस जिसको बोलते हैं, या एडिनोमायोमा, तरह तरह की गांठें आ जाती हैं। ये सब आपको माँ बनने में कहीं ना कहीं ये हिंडर करते हैं, आपको रोकते हैं। पुरुषों में भी अगर शुक्राणु काफ़ी कम हो जाते हैं, बहुत बार क्या होता है कि एक बच्चा नॉर्मली ठहर गया है, दूसरे बच्चे में उसको प्रॉब्लम हो रही है बिकॉज उसकी उम्र बढ़ गई है, उसके शुक्राणु कम हो जाते हैं। तो ये सब कुछ तकलीफ़ पेशेंट को झेलनी पड़ती है, दिक्कतें आती हैं अगर वो कंसीव करने की कोशिश कर रहे हैं। तीसरी चीज़ें ये होती है कि अगर वो कंसीव कर भी लें तो ज़्यादा उम्र की वजह से बच्चे में कुछ डिफेक्ट्स आ जाते हैं, जिसको बोलते हैं अंदरूनी खराबी आ जाती है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसकी वजह से पेशेंट को बहुत तकलीफ़ उठानी पड़ती है अगर उसकी उम्र ज़्यादा है। लेकिन अगर आप प्रॉपर केयर लें, अगर आप प्रॉपर इनफर्टिलिटी के डॉक्टर के पास जाएं, फर्टिलिटी के डॉक्टर के पास, जिनको ये सब चीज़ों से अवेयर हैं, तो फिर भी आप अपने शुक्राणु, अपने अंडे से माँ बन सकते हैं और पिता का सुख भोग सकते हैं और बच्चे में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। अगर फिर भी आप कंसीव हो जाते हो तो ऐसा भी देखा गया है कि pregnancy के दौरान अगर आपकी उम्र ज़्यादा है तो आपको दिक्कतें ज़्यादा होती हैं, जिसको बोलते हैं जेस्टेशनल डायबिटीज़, मतलब pregnancy के टाइम शुगर की प्रॉब्लम होनी, pregnancy के दौरान बीपी की प्रॉब्लम हो जाती है। इन सब चीज़ों के लिए आपको प्रॉपर डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा और उनसे केयर लेना पड़ेगा और इस चीज़ को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। तीसरी चीज़ ये होती है कि बच्चा समय से पहले पैदा हो जाता है, जिससे कि बच्चा प्री टर्म होता है, बच्चा नियोनेटल आईसीयू में रह सकता है या बच्चे की कभी-कभी डेथ भी हो जाती है। इन सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए आपको प्रॉपर pregnancy में केयर लेना और ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। ये ज़रूरी नहीं कि आप कंसीव हो गए तो फिर सोचो अब ज़रूरत नहीं है हमें ध्यान देने की, तब भी आपको ज़रूरत है ध्यान की और एक प्रॉपर केयर की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। कभी-कभी आपके बच्चेदानी के मुंह के नीचे टाँके भी लगाने ज़रूर पड़ते हैं, वरना बच्चा जो है सो समय के पहले डिलीवर हो जाता है। ये सब अगर आप ध्यान रखो तो आपकी pregnancy बिल्कुल ही आपको हेल्दी pregnancy होती है एंड आपको एक नॉर्मल माँ और नॉर्मल बच्चे दोनों ही रहते हैं डिलीवरी के बाद भी। हम रखें आपका ख्याल।